हलो फ्रेंस वल्गम माई गुप चैनल बाड़ लावर देव जी तो आज मैं एक फूट के हवाले से कुछ इंपॉर्मेशन दोंगा कि आप बाट को कैसे एक फूट प्रोबाइट कर सकते और एक फूट से आपको बाट को क्या फाइदा मिल सकते हैं यही मैं इस वीडियो में बताऊंगा और इस वीडियो का आप सुरू से लेकर अंतक जरूर देगना तब भी समझ पाऊगे और मेरे वीडियो को अच्छा लगा तो एक लाइक करके जाना और मेरे चैनल में नहीं है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना और जो बेला इकनाएगा उसको भी दवा हैं बाट को तो एकपूट में विडरे यह मली था है बिडरी डी सी बहुत सा अर चरत года करिये कि प्रोटीन और बहुत सारा कैल स्या को बाट को आप विंगर के खाने से तो उसका बहुत बारा साइच हो जाता है और जारदी ग्रो कर जाता है और समर के सिजने में एक पूट आप एक से दो बर दे सकते हो चीक्स होने से चीक नहीं हो तो आप नहीं तो बहुत अच्छा है तो दे सकते हो कोई पाबलम नहीं होगा नहीं तो आपका जो चीक जल्दी से ग्रो कर जाएगा तो एक पूट आप दे सकते हो कि लेकिन सामर के सिजन में थोड़ा देना और जब एक पूट आप दीजेगा तो थोड़ा सा न्यू पेप्टिंग का जो डाइजिस्ट करने में साय तक आता है तो वही मेडिसीन आप 100 एमेल वाटर में तो चार से पांच बूट दे सकते हो क्योंकि वह जब एक पूट खाएगा तो उसको सामर के सिजन में बहुत ज्यादा पॉब्लम हो सकता है और आपको बट को लूस मुसन हो सकता है और जो चीक से रहेगा हंडी में उसका भी लूस मुसन हो सकता है तो यही पॉब्लम हो सकता है तो बाट देखना बीडिंग सीजन स्टार्ट हो गया लेकिन दो से तीन माइना हो गया लेकिन आपका बाट बीडिंग पर नहीं आ रहा तो तब जाके आप इस एक पुट को दे सकते हो जो आंडे का चिलका है तो वही मिलाकर भी दे सकते हो और उसके साथ आप ब्रेट या गाजर या राइस को दे सकते हो बό search को दे सकते हो मिलाकर तो उससे आपका बाट सौक से घाता है और आपका जो बाट का जो आणडा होगा ना वह बहुत फटली कि होगा और उससे जो चीक्स निगलेगा वह बहुत थेल्दी होगा और एही फॉर्मॉला आप फॉलो कीजेगा तो एक पूट का बहुत सारा ही फायदा मिलता है और यह इसका जो प्रोटीन है वो बहुत सारा प्रोटीन मिलता है और इससे आपका ब्राट जल्दी से ग्रो कर जाएगा तो इस वीडियो में लग और इस वीडियो में इतना ही मिलते है नेक्स वीडियो में अप